Hello everyone, I am Dr. Snehal Mahajan. I am fertility consultant at Zeeva Fertility. आज हम हिस्टेरोस्कोपी के बारे में बात करेंगे। हिस्टेरोस्कोपी क्या होती है और उसका फर्टिलिटी में क्या रोल है। ठीक है, हिस्टेरोस्कोपी एक डे केयर प्रोसीजर होता है जिसमें हम बच्चेदानी मतलब यूट्राइन कैविटी और एंडोमेट्रियम मतलब बच्चेदानी की जो झिल्ली है उसको हम एग्जामिन करते हैं, उसको अच्छे से विजुअलाइज करते हैं और उसके अंदर अगर कुछ प्रॉब्लम्स नज़र आती है तो उसे ठीक करते हैं। हिस्टेरोस्कोप या उसे एक दूरबीन भी कहा जाता है जिसको हम यूट्राइन कैविटी के अंदर डालते हैं और उससे पूरा यूट्राइन कैविटी को अच्छे से एग्जामिन करते हैं और उसकी झिल्लियाँ, यूट्रस की झिल्लियाँ ठीक है या नहीं है उसको एग्जामिन करते हैं। हिस्टेरोस्कोपी में हम यूट्रस में अगर कोई भी दिक्कत है जैसे कि पॉलिप्स हैं, कोई फाइब्रॉइड है जो कि बच्चेदानी में अंदर की तरफ आ रहा है या फिर जो बच्चेदानी की झिल्ली है जिसे हम एंडोमेट्रियम कहते हैं उसे डिस्टर्ब कर रहा है, या फिर उसमें कोई सेप्टम है जो बच्चेदानी को दो भागों में डिवाइड कर रहा है, या फिर कोई एडिशंस है मतलब बच्चेदानी की दीवारें चिपकी हुई हैं, इन सब एबनॉर्मलिटीज़ को डिटेक्ट किया जाता है। कुछ एबनॉर्मलिटीज़ ऐसी होती हैं जो हमें अल्ट्रासाउंड पे या एचएसजी पे दिखाई नहीं देती, इन ये सारी एबनॉर्मलिटीज़ हमें हिस्टेरोस्कोपी पे ठीक से दिखाई देती हैं। Now coming to the next point कि हिस्टेरोस्कोपी और फर्टिलिटी, हिस्टेरोस्कोपी का फर्टिलिटी में क्या रोल है। सो, कई बार क्या होता है कि मेडिकेशंस और बहुत ट्रीटमेंट के बाद भी जो बच्चेदानी की झिल्ली है जिसे हम एंडोमेट्रियम कहते हैं वह अच्छे से ग्रो नहीं करती और इसको हम थिन एंडोमेट्रियम कहते हैं। इसको ठीक करने के लिए हम हिस्टेरोस्कोपी करते हैं। हमें ये देखना रहता है कि बच्चेदानी की झिल्ली बढ़ क्यों नहीं रही है। कई बार इसमें एडिशंस होते हैं जिसके कारण बच्चेदानी की झिल्ली बढ़ नहीं रही होती है, इसको हम हिस्टेरोस्कोपी से ठीक करते हैं। दूसरा कॉज जिसमें हम हिस्टेरोस्कोपी रिकमेंड करते हैं, कई बार रिकरेंट इम्प्लांटेशन फेलियर मतलब बहुत अच्छे एम्ब्रियोज ट्रांसफ़र करने के बाद भी अगर प्रेगनेंसी नहीं ठहर रही होती है तो भी हमें यूट्राइन की यूट्रस की कैविटी को एग्जामिन करना पड़ता है ताकि हमें पता चले कि अच्छे एम्ब्रियोज ट्रांसफ़र करने के बाद भी हमारी प्रेगनेंसी क्यों नहीं हो रही है। इस इन केसेस में हम एक प्रोसीजर जिसको हम एंडोमेट्रियल स्क्रैचिंग कहते हैं वो भी करते हैं ताकि नेक्स्ट टाइम जो एंडोमेट्रियम बने वो अच्छी बने और इम्प्लांटेशन रेट बढ़े। प्रीवियसली पहले के ज़माने में हिस्टेरोस्कोपी सिर्फ डायग्नोस्टिक हुआ करती थी जिसमें हम सिर्फ यूट्रस की कैविटी को एग्जामिन करते थे, बट आजकल हम ऑपरेटिव हिस्टेरोस्कोपी करते हैं जिसमें जो भी समस्या हमें दिखती है हिस्टेरोस्कोपी पे उसी को तुरंत हम ठीक भी करते हैं। जैसे कि अगर कोई पॉलिप है तो हम पॉलिप रिमूवल करते हैं, सेप्टम है तो सेप्टल रिसेक्शन करते हैं, कोई फाइब्रॉइड है तो मायोमेक्टमी जिसको कहते हैं फाइब्रॉइड रिमूवल, या फिर एडिशंस का रिमूवल जिसे हम मेट्रोप्लास्टी कहते हैं। ये सब हम हिस्टेरोस्कोपी में करते हैं। हिस्टेरोस्कोपी सभी आईवीएफ पेशेंट्स में ज़रूरी नहीं होती है, ये आपके डॉक्टर्स डिसाइड करते हैं कि आपको या किस हिस्टेरोस्कोपी की आवश्यकता कब है। हिस्टेरोस्कोपी एक माइनर प्रोसीजर है, it's a day care procedure, मतलब आप सुबह एडमिट होते हो, दोपहर तक या शाम तक छुट्टी हो जाती है। इसमें कोई कट वगैरह नहीं आता है, इसको एनेस्थीसिया में किया जाता है और पेशेंट दूसरे ही दिन अपना सारे एक्टिविटीज़, अपना जॉब वगैरह रिज्यूम कर सकते हैं। कुछ पेशेंट्स में कभी-कभी थोड़ा बहुत पेन होता है जिसके लिए हम पेन किलर्स वगैरह एडवाइस करते हैं। किसी किसी पेशेंट्स को चार पाँच दिन तक स्पॉटिंग हो सकती है। सो हिस्टेरोस्कोपी बहुत मेजर प्रोसीजर नहीं बट माइनर प्रोसीजर है, बट इसके इम्प्लीकेशंस या इसके बेनिफिट्स काफ़ी ज़्यादा होते हैं, specially it helps the fertility patients. Hysteroscopy procedure के रिगार्डिंग अगर कोई भी क्वेश्चंस हैं तो आप हमें कमेंट्स में भेज सकते हैं, हम कोशिश करेंगे कि आपके कमेंट्स का रिप्लाई करें। हमारे इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करिए एंड प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.